तो दोस्तों आज हम यहाँ पे इस printer का हेड चेंज करने वाले हैं, क्योंकि हमने जो है इस printer में प्रॉब्लम जो आ रहा है वो आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ। तो ये देखिए इस तरीके से ये डबल लाइन आ रहा है, ये कलर का मैंने दबा के किया था तो इस तरीके से ये डबल लाइन आ रहा है। और अगर मैं इसको यहाँ पे आपको दिखाऊं तो ये लाइनिंग ऊपर नीचे आ रही है। और मैंने इसका स्ट्रिप भी चेंज कर दिया। स्ट्रिप क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ, जो यूट्यूब पे बहुत ज़्यादा आपको यहाँ पे मिलेगा कि स्ट्रिप गंदा है, साफ़ कर दो, ये कर दो।
तो ये जो आपको यहाँ पे ये दिखाई दे रहा है ये चीज़, इसको भी मैंने यहाँ पे ऑनलाइन मंगा के इसको चेंज कर दिया। उसके बाद भी ये दिक्कत आ रही है। अब यहाँ पे ब्लैक वाला इंक भी ज़्यादा छोड़ रहा है, तो हो सकता है
ब्लैक हेड ख़राब हो, तो वो आपको मैं ब्लैक हेड यहाँ पे चेंज करके दिखाऊंगा। और ये जो ब्लैक हेड है ये कितने का पड़ा, ये जो है आपका Pixma print head B S seventy black, ठीक है। ये अगर आप मार्केट जाएंगे तो आपको ये पंद्रह सौ रुपये का, अगर आप इसको कंपनी से मंगाते हैं तो साढ़े सत्रह सौ रुपये का आपको देगा। और इसे किस किस printer में लगता है तो यहाँ पे आप जैसा देख पा रहे होंगे जी दस बीस, बीस बीस, बीस इक्कीस, बीस साठ, तीस, ये मतलब इस तरह ये सारे आप देख लीजिएगा यहाँ पे। फिलहाल हम क्या करते हैं, इस हेड को चेंज करके देखते हैं कि क्या इससे ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि मैंने इसमें अभी आ, मैंने इससे पिछले वाले वीडियो में आपने देखा होगा तो मैंने इसका मेंटेनेंस कार्ट्रिज चेंज किया, स्ट्रिप चेंज किया, अब जाके ये ब्लैक हेड चेंज करूँगा। अगर करता हूँ, अभी अनबॉक्सिंग भी नहीं किया है तो अनबॉक्सिंग करते हैं और आपको इसको सेट करके दिखाता हूँ। आपको क्या करना पड़ेगा, ये सेटिंग वाले बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। उसके बाद आपको राइट साइड जाना पड़ेगा, मेंटेनेंस पे जाके ओके पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे हो गया नोज़ल चेक। चलिए एक बार मैं नोज़ल चेक भी करके आपको दिखा देता हूँ कि क्या नोज़ल चेक में कैसा आ रहा है। तो यहाँ पे मैंने नोज़ल चेक पे क्लिक कर दिया। अब जो है यहाँ पे देखिए ये प्रिंट लेगा और आपका नोज़ल सही है, ख़राब है, क्या है वो आपको यहाँ पे दिखाएगा। तो आप ये देख सकते हैं कि मतलब आ तो सब कुछ सही रहा है, बस एक दो जो वो है लाइनिंग जो है वो मिट रहा है। यहाँ से आपको जैसे दिख रहा होगा एक दो लाइनिंग यहाँ पे मिट रहा है, तो मतलब ब्लैक हेड में ही यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है। तो चलिए हम इसको ब्लैक हेड को क्या करते हैं, इसको चेंज करते हैं। और ये दिक्कत इसलिए आ सकती है कि हो सकता है आपने, जैसे मैं इसको साफ़ करने में कपड़ा मार देता हूँ या गंदगी आ जाती है, धूल आ जाता है, तो वो यहाँ पे लाइनिंग जो टूट रहा है। तो ब्लैक हेड कितना चला आपका मेरा, तो आपको यहाँ पे दिखाई दे भी रहा होगा। टोटल पेज जो है नौ हज़ार दो सौ चौवालीस है, प्रिंट हमने नौ हज़ार दो सौ उन्नीस किया है, ब्लैक पच्चीस पेज इस तरीके से, ब्लैंक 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 मतलब वाइट पेपर पच्चीस पेज निकला है। तो नौ हज़ार प्रिंट हमने यहाँ पे कर चुके हैं। तो अब हमें क्या करेंगे, हेड चेंज करके देखते हैं। तो हेड चेंज करने के लिए यहाँ पे हमें कुछ सेटिंग करना पड़ेगा। तो सबसे पहले head alignment, print, roller, B T M, ink flush. Ink flush कभी भी मत करिएगा। तो मैंने इंक फ्लश पे भी वीडियो बना रखा है कि कैसे हम इंक फ्लश ना करके पाइप में इंक लाएं, तो वो भी वीडियो आप देख सकते हैं।
स्टार्ट रिप्लेसमेंट,
जैसे आप स्टार्ट रिप्लेसमेंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको वेट करना है, wait open the cover. Cover हमने यहाँ पे ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आपको ये वेल्व दिखाई दे रहा है, इस वेल्व को हमें यहाँ पे बंद कर देना है। बंद करने से क्या होगा, जब आप ये इसको खोलेंगे तो पाइप में इंक खाली ना हो, तो आपकी गलती से अगर इंक खाली हो जाता है और इंक फ्लश कर देते हैं बाई चांस, तो आपको उसमें बहुत ज़्यादा परेशानी हो सकती है।
अब वो परेशानी कैसे हटाएं उस पर भी मैंने वीडियो बना रखा है। तो अब देखिए यहाँ पे हमने ये खोल दिया। अब जो है ये वाला ब्लैक हेड है। अब मैं ये वाला कलर है C H, C S seventy C और बी एस सेवेंटी बी। तो यहाँ पे देखिए इंक जो है ये ब्लैक वाला, तो इसको आराम से ऊपर खींच देना है। खींचने के बाद ये देखिए इसकी ये हालत, तो ये लीकेज भी हो रहा है जहाँ तक मुझे लगता है, इसीलिए इंक जो है वो ज़्यादा गिर रहा है। तो ये इसकी हालत हो चुकी है। तो अब इसको क्या करेंगे, इसको साइड रखेंगे
और इसमें जो है दूसरा वाला डालेंगे, ब्लैक बी एस सेवेंटी। ये कह रहा है यहाँ से ऊपर से ये हटाओ, और ये आपका हेड को यही चीज़ जो है जो आपका पूरा प्रिंट करता है, तो इसको आपको सेफ्टी के साथ रखना है और इस पर जो है आपको उंगली नहीं लगानी है, नहीं तो कार्बन जम जा जम सकता है। तो अब इसको निकाल दिया और अभी ये इतना साफ़ सुथरा सा सुंदर सा है। तो यहाँ इस वाले में जाएगा इंक। अब इसको यहाँ पे लगा देते हैं।
लगाने में भी ज़्यादा मेहनत नहीं है, बस आपको क्या करना है आराम से इसको, ये देखिए ये हिल रहा है थोड़ा सा। अब ये जो वाइट वाला है ये यहाँ पे लॉक कर देगा, दबा देगा। तो अब क्या करना है, आराम से आपको इसको दबा देना है। दबाने के बाद ये ऊपर वाला सेट कर देना है, तो आपका ये हेडर चेंज हो गया। ठीक है,
एक एरर कोड आ गया इंक वेल्व वेल्व वाला, तो हमने उसको बदला नहीं था। अब इसको हम इसको इस साइड कर देंगे। तो वो चेंज हो गया। दूँ नोजल चेक वाले में देखिए प्रिंट बिल्कुल सही आ रहा है। ये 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 सारा कलर, ये ये बॉक्स वाला भी सारा यहाँ पे बन रहा है। ठीक है, ये बॉक्स वाला भी बन रहा है यहाँ पे, ये सारा मतलब बिल्कुल परफेक्ट सा हो रहा है। ठीक है, तो हेड अलाइनमेंट करके यहाँ पे देखते हैं, तो वो कैसे करते हैं वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो यहाँ पे जैसे हम यहाँ ये सेटिंग वाले पे बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्टेप आ जाएगा WiFi setup, device setting, feed, maintenance. Maintenance पे जाएंगे। नोजल चेक में जो है हमारा प्रिंट बहुत सही आ रहा है, तो मतलब हमारा हेड जो है वो बिल्कुल ठीक है। उसके बाद हम आगे जाते हैं cleaning, deep cleaning, head alignment, इसको हम करना है प्रिंट। प्रिंट जैसे करेंगे ये आपका ये चीज़ ठीक होना चालू होगा। अगर एक बार में ना हो तो इसको दो बार हेड अलाइनमेंट कर दें तो शायद उससे ठीक हो जाए। तो फ़िलहाल अब हम यही करके देखते हैं कि तो अब क्या करना है, हमारा ये प्रिंट यहाँ पे हेड अलाइनमेंट यहाँ पे हो गया। उसके बाद यहाँ पे देखिए कॉर्नर पे यहाँ पे दे रखा है और यहाँ पे स्कैनिंग पे यहाँ पे बता रखा है और यहाँ पे ये एरो यहाँ पे दिया हुआ है। तो अब क्या करना है, यहाँ पे इस तरीके से लगा देना है। अब इसको नीचे दबा के स्कैन पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है। स्टार्ट का मतलब ओके पे, तो यहाँ पे हम ओके करते हैं। अब यहाँ पे देखिए हेड अलाइनमेंट, ठीक है, इस तरीके से यहाँ पे लिखा आएगा। तो यहाँ पे देखिए हेड अलाइनमेंट, तो ये इस तरीके से हो गया। प्रिंट करके देखता हूँ, पहले वाईफाई हमें कनेक्ट करना पड़ेगा, तो वो करके देखता हूँ कि जो फ़ोटो मैंने प्रिंट किया और वो बिल्कुल एकदम क्लियर आया है, बिल्कुल सही आया है, एक एक डिटेल, एक एक हर चीज़ सारा क्लियर आया है। ये जो आपको इस तरीके से दिखाई दे रहा है थोड़ा सा ये लाइनिंग लाइनिंग, तो ये भाई ये प्लेन पेपर है, ठीक है, तो ये प्लेन पेपर है इसलिए शायद ऐसा है, और अगर ग्लोसी भी करेंगे तो बहुत अच्छा आ जाएगा। तो मैं
तो आप ये <laughs> देख ही रहे हैं कि कितना ज़्यादा जो है वो हमने यहाँ पे मेहनत किया और हमने यहाँ पे वो काम करके दिखाया। Head alignment, strip change, head change, portrait change और मेंटेनेंस कार्ट्रिज, वो सारा चीज़ यहाँ पे करके दिखाया। सारा सर्विस यहाँ पे ठीक हो गया है। अब देखते हैं कब तक ठीक रहेगा नहीं रहेगा, तो इसके लिए तो आपको इस चैनल के साथ बने रहना पड़ेगा। इस printer में वैसे भी पहले भी मैंने बहुत सारा वीडियो यहाँ पे डाल रखा है, ठीक है, तो इस चैनल के साथ बने रहें और इस printer से रिलेटेड आपको हमेशा कुछ ना कुछ मिलता रहेगा। प्रॉब्लम पर भाई मत लेना, मत लेना, बहुत पछताओगे, मत लेना। इससे अच्छा आप एप्सन ले लो, क्या ब्रदर ले लो। आपको आपको दुकानदार बोलेंगे हेड बहुत महंगा है मत लो। भाई इसके भी हेड महंगे ही हैं, सस्ता नहीं है। दो हज़ार का एक हेड है, तेरह सौ का, पंद्रह सौ का एक हेड है, पैंतीस सौ इसमें भी लग जाता है। फ़र्क इतना है कि अलग अलग चेंज करोगे और इसका एक साल में ख़राब होगा तो उसका दो साल में ख़राब होगा। और धूल से बचा के रखो, गंदा पेपर, गंदा पेपर उस पर मत डालो, धूल से बचा के रखो तो आपका सही चलेगा। बाकी प्रिंट क्वालिटी अच्छी है, पर वही है मेंटेनेंस बहुत महंगा है भाई साहब। आप देख ही रहे हो नौ नौ सौ रुपये का एक गंदगी निकालने के लिए नौ सौ रुपये का आ रहा है, तो मेंटेनेंस बहुत महंगा है, तो उससे बच के रहो। और वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करो, चैनल को SUBSCRIBE करो, दोस्तों के साथ शेयर करो। इसी तरीके से आपको यहाँ पे वीडियो यहाँ पे मिलता रहेगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।